Guys welcome back to the channel, my name is Malik और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं मिंट मार्क्स के बारे में। मिंट मार्क्स दोस्तों, जो कॉइन्स के अंदर जो मिंट मार्क्स होते हैं, जो ईयर के नीचे होते हैं कुछ कॉइन्स में और कुछ कॉइन्स में अलग अलग जगहों पर होते हैं। तो ये जो मिंट्स मार्क होते हैं, इससे कॉइन की वैल्यू भी बढ़ती है और वैल्यू घटती है, और ये सब कैसे होता है और मिंट्स मार्क क्या होते हैं, ये सभी हम आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाले हैं। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और वीडियो को बिल्कुल आखिरी तक देखिए। चलिए दोस्तों, हम वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं मिंट मार्क्स होते क्या हैं। दोस्तों जो मिंट मार्क्स होते हैं, जो कॉइन्स होते हैं one rupees, two rupees, five rupees, ten rupees, India में जो भी कॉइन्स होते हैं, यहाँ तक कि अभी ट्वेंटी रुपीज़ का कॉइन भी लॉन्च हो चुका है। तो जो ट्वेंटी रुपीज़ का कॉइन है, ये सारे ही जो कॉइन है इसके अंदर मिंट मार्क होता है। जो मिंट मार्क होता है वो ईयर के नीचे बना होता है, जिससे हम ये पता लगा सकते हैं कि ये कॉइन कहाँ पर ढाला गया है। अब मिंट मार्क्स में दोस्तों इंडिया में चार मिंट मार्क आते हैं, आप लोगों को बता देता हूँ, जिसमें मुंबई, नोएडा, हैदराबाद और कोलकाता शामिल है। अब दोस्तों मैं आप लोगों को एक और चीज़ बता देता हूँ, जो हैदराबाद, मुंबई, नोएडा और कोलकाता, ये जो मिंट मार्क्स हैं, इनमें आप लोगों को समझ में आ रहा होगा, ये ये जो जगहों की जगह का नाम है। यहाँ पर मुंबई का जो मिंट मार्क है वो डायमंड होता है और हैदराबाद का mint mark star mint mark होता है और नोएडा का स्मॉल डॉट मिंट मार्क होता है। वहीं पर जो कोलकाता का मिंट मार्क है, वहाँ पर आपको अगर किसी कॉइन में ईयर के नीचे कोई मिंट मार्क नज़र नहीं आता है तो आप इससे पता लगा सकते हैं कि वो कोलकाता का कॉइन है। दोस्तों हर कॉइन का अलग मिंट मार्क होता है। इंडिया में जितने भी कॉइन्स जारी किए जाते हैं उन सभी कॉइन्स में अलग अलग मिंट मार्क होते हैं, लेकिन इंडिया के चार मिंट मार्क्स होते हैं, ये भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ। चार जगहों पर इंडिया के कॉइन्स ढाले जाते हैं। इंडिया में जो कॉइन बनाए जाते हैं, जो मिंट किए जाते हैं, वो चार जगहों पर डाले जाते हैं, जिसमें मुंबई, हैदराबाद, नोएडा और कोलकाता शामिल है। दोस्तों ये है रिपब्लिक इंडिया कॉइन्स की, हमने आप लोगों को मिंट मार्क के बारे में बता दिया। लेकिन इससे पहले जो कॉइन्स आया करते थे, जो रिपब्लिक इंडिया नहीं थे, यानी कि ब्रिटिश कॉइन्स थे, जो अंग्रेज़ों के टाइम पे जो कॉइन जारी किए जाते थे और मुगलों के टाइम पे जो कॉइन जारी किए जाते थे, उन सब के अलग अलग मिंट हुआ करते थे। उस टाइम अलग अलग मिंट में कॉइन्स आया करते थे। अभी जो रिपब्लिक इंडिया है, यानी कि आज़ाद भारत के बाद से, इंडिपेंडेंस डे के बाद से जो अब कॉइन्स जारी किए जाते हैं, उनमें सिर्फ चार मिंट मार्क आपको नज़र आने वाले हैं, जो कि मैंने आपको बता दिए हैं, मुंबई, हैदराबाद, नोएडा और कोलकाता। अब दोस्तों बात करते हैं जो मिंट मार्क्स होते हैं, इनसे कॉइन की वैल्यू कैसे बढ़ती है। हमारा जो THECURRENCYCOLLECTOR चैनल है, इसमें हम आप लोगों को बताते हैं कॉइन्स की वैल्यू, जो ओल्ड कॉइन्स होते हैं, ओल्ड करेंसी होती है, उनके बारे में आप लोगों को नॉलेज देते हैं। तो जो कॉइन्स होते हैं, आपने हमारी पिछली कई वीडियोस ऐसी देखी होंगी जिनमें हमने मिंट मार्क्स के बारे में बात करी है और बताया कि इसका ये मिंट मार्क है और इसकी वैल्यू आपको ये मिलेगी, इसका ये मिंट मार्क है उसकी वैल्यू आपको ये मिलेगी। तो ये हम कैसे बताते हैं जो कम्युनिटिव कॉइन्स होते हैं, इनमें जो मिंट मार्क्स होते हैं इनकी वैल्यू कैसे बढ़ती है। कम्युनिटिव कॉइन्स की वैल्यू बढ़ने के अब दो रीज़न हैं। कम्युनिटिव कॉइन्स नहीं बल्कि कोई भी कॉइन्स की वैल्यू बढ़ने या घटने के रीज़न्स हैं, वो मैं आपको बता देता हूँ। जो फर्स्ट रीज़न है वो हमारा ये रीज़न है कि अगर कोई कॉइन है जिसकी मिंटेज कम की गई है, यानी कि उसको ढाला ही कम गया है, किसी भी मिनट में ढाला गया है उसको ढाला कम गया है, या इंडिया के चारों ही मिंट में अगर कोई कॉइन को ढाला गया है और उसकी जो मिंटेज है वो कम करी गई है, यानी कि 500-600 अगर कॉइन डाले गए हैं, या फिर मान के चलिए आप लाख डेढ़ लाख कॉइन भी अगर डाले गए हैं, तो इंडिया में बहुत लोग हैं, तो उस हिसाब से इस कॉइन की वैल्यू ज़्यादा होगी, क्योंकि ये ये जो कॉइन है हर किसी के पास आपको इजीली नहीं मिलेगा। जिसके पास होगा वो काफ़ी लक्की होगा क्योंकि वो कॉइन की वैल्यू ज़्यादा होगी। अब दोस्तों मान के चलिए कोई कॉइन है जो कि इन चारों ही मिनट्स में से किसी एक मिनट में जारी किया गया है, सिर्फ एक मिनट में जारी किया गया है, तो उसकी वैल्यू भी ज़्यादा होगी, और वो कम जारी किया गया है तो, तो ही ज़्यादा होगी। ये भी मैं आप लोग को बता दूं, अगर बहुत ही ज़्यादा क्वांटिटी में जारी किया गया है, करोड़ों की तादाद में अगर जारी किया गया है, तो उसकी वैल्यू इतनी ज़्यादा नहीं होगी। और दोस्तों एक और चीज़ जो आपको बता देता हूँ, अगर मान के चलिए चार मिंट मार्क हैं, जो कि मैं अक्सर वीडियो में आप लोगों को बताता हूँ कि इस कोलकाता के मिंट मार्क की वैल्यू आपको इतनी मिलेगी और हैदराबाद के मिंट मार्क की वैल्यू आपको ज़्यादा मिलेगी, कम मिलेगी, जो भी मैं बोलता हूँ तो आप लोगों को बता देता हूँ इंडिया में जो चार मिंट मार्क हैं, जिसमें मुंबई, हैदराबाद, कोलकाता और नोएडा शामिल है, अगर इनमें चारों ही मिंट मार्क के सब एक एक रुपये का कोई कॉइन है, कम्युनिटिव कॉइन, अगर वो जारी किया गया है इन चारों ही मिंट से, तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ, जैसे कि मान के चलिए मुंबई जो मिंट मार्क है उससे ये कॉइन पंद्रह जारी किए गए हैं। मैं आप लोगों को एक अंदाज़ा बता रही हूँ, अगर कोई पंद्रह कॉइन जारी किए गए हैं मुंबई मिंट मार्क से और वहीं हैदराबाद मिंट मार्क से जो है वो पंद्रह ही जारी किए गए हैं, और जो कोलकाता मिंट मार्क है उससे दस कॉइन जारी किए गए हैं, और जो नोएडा मिंट मार्क है उससे सिर्फ पाँच कॉइन जारी किए गए हैं, तब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं किस कॉइन की ज़्यादा वैल्यू होगी। ऑफ कोर्स जो नोएडा मिंट का कॉइन है उसकी ज़्यादा वैल्यू होगी क्योंकि वो कम जारी किए गए हैं, वो कम लोगों के पास है, तो उसकी वैल्यू ज़्यादा होगी। ऐसे ही दोस्तों जो लाखों करोड़ों ये कॉइन जारी किए जाते हैं, इनमें उस कॉइन की ज़्यादा वैल्यू होती है जो कम जारी किए जाते हैं, जिस मिंट से कम जारी किए जाते हैं। अब मैं आप लोगों को बता देता हूँ, जो मैं वैल्यू बताता हूँ आप लोग समझ गए होंगे, इसमें वैल्यू का ये जो मैं बता देता हूँ अलग अलग बताता हूँ, हैदराबाद की ये वैल्यू मिलेगी आपको, नोएडा की ये वैल्यू मिलेगी, उस हिसाब से बताया जाता है जिसकी ज़्यादा कीमत होती है वो कम ढाले जाते हैं और जिनकी कम कीमत होती है वो ज़्यादा ढाले जाते हैं। तो हर कॉइन की वैल्यू ज़्यादा कम होती रहती है और ये अलग अलग टाइम पे भी चेंज होती रहती है, ये भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ। तो दोस्तों अलग अलग टाइम पे अलग अलग कॉइन की वैल्यू कैसे बढ़ती है वो मैं आपको बताता हूँ। जो कॉइन्स होते हैं, अब एक्चुअली जो ये कॉइन्स हैं, जैसे कि चारों ही मिनट में अगर कोई कॉइन जारी किया गया है, जैसे कि वन रुपीज़ का कोई कॉइन है और उसमें ज़्यादा कम जो भी जारी किए गए हैं, जो कम जो कॉइन जारी किया गया है उसकी ज़्यादा वैल्यू आपको पता है। लेकिन आगे चल के मानिए जो कॉइन्स हैं उन वो कलेक्टर्स जो हैं वो कॉइन अगर कलेक्टर्स के बीच से गायब हो जाते हैं, यानी कि वो नॉर्मली चलन में दिखने लगते हैं और नॉर्मली लोगों के पास रहते हैं और वो कहीं ना कहीं दब के चले जाते हैं, कहीं किसी के घरों में रहते हैं, किसी चिल्लड़ में रहते हैं या किसी भी बॉक्स में किसी ने रख के रखे हैं और उसको पता नहीं है कि उस कॉइन की वैल्यू और वो रखा हुआ है, तो उस हिसाब से क्या है उस कॉइन की और भी ज़्यादा वैल्यू हो जाती है क्योंकि वो कॉइन कम हो गए। अब मान के चलिए एक कॉइन है जिसको नोएडा मिंट से जारी किए गए थे चार कॉइन और हैदराबाद मिंट से जारी किए गए थे दस कॉइन। लेकिन दोस्तों मान के चलिए अभी तो हैदराबाद कॉइन की जो है वो कम वैल्यू होगी और नोएडा की ज़्यादा होगी, क्योंकि ये चार कॉइन जारी किए गए हैं और ये दस कॉइन जारी किए गए हैं हैदराबाद के। लेकिन मान के चलिए आगे चल के जो नोएडा मिंट के चार कॉइन है ये आगे चल के चारों के चार ही लोगों के पास हैं, कलेक्टर्स के बीच हैं। और जो ये दस कॉइन है इनमें से जो चार या पाँच कॉइन है वो गुम हो गए हैं, यानी कि कहीं ना कहीं चले गए हैं, कुछ हो गया है उनको, या कुछ अलग जगहों पे वो रख के रह गए हैं और किसी को पता नहीं है उसकी वैल्यू, उसके पास वो कॉइन पड़े हुए हैं अंदर कहीं ना कहीं। तो इस तरह जो है वो कॉइन भी कम हो जाएंगे और फिर उसकी भी वैल्यू बढ़ जाएगी। तो दोस्तों इस प्रकार जो है ये कॉइन्स की वैल्यू आगे बढ़ती जाती है, अलग अलग टाइम पे जो है वैल्यू बढ़ती जाती है, घटती जाती है, किसी कॉइन की वैल्यू बढ़ती है, किसी की घटती है। तो आप लोग अब समझ गए होंगे कैसे कॉइन की वैल्यू बढ़ती है और घटती है और मिंट मार्क किसे कहते हैं, ये सब मैंने आपको बताने में सफल रहा हूँ। अगर आपको समझ में आया है वाकई में मिंट मार्क किसे कहते हैं और इनसे कॉइन्स की वैल्यू बढ़ती घटती कैसे है, तो अगर आपको समझ में आया तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ, फैमिली मेम्बर्स के साथ, ताकि उनको भी ये जानने का मौका मिले। मिलता हूँ मैं आप सभी से किसी और वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।